नमस्कार दोस्तों, Apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मुंबई की शान कहा जाने वाला मुंबई का ताजमहल पैलेस होटल एक ऐसी धरोहर है जिसके बारे में हर कोई जानना चाहता है। तो ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि ये होटल कब खुला था और इससे जुड़े कुछ ऐसे रोचक तथ्य बताएंगे जो शायद आप नहीं जानते होंगे। आपको बता दें कि taj hotel भारत का ऐसा ट्रेडमार्क है जिसे हर कोई जानता है और यहाँ रुकने में दिलचस्पी रखता है। उसमें भी मुंबई का ताजमहल पैलेस होटल भारत की शान बना हुआ है। 16 दिसंबर 1903 को यह होटल खुला था और यह पहला ऐसा होटल था जिसमें बिजली थी। आपको बता दें कि पहली बार जब यह होटल खुला तो इसमें 17 मेहमान ही रुके थे। उस दौर में एक रूम का किराया सिर्फ 10 रुपये हुआ करता था। आपको बता दें कि टाटा ग्रुप के अलग-अलग देश और शहरों में कई होटल्स हैं। ऐसे में taj hotel के निर्माण की कहानी भी बेहद दिलचस्प है। आपको बता दें कि भारत में एक भी 5 स्टार होटल नहीं था। ऐसे में जमशेदजी टाटा ने ठाना कि वह एक ऐसे होटल का निर्माण करेंगे जिसे हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया हसरत लगाकर देखेगी और यहाँ रुकने के लिए लंबी-लंबी कतारें लगेंगी। आपको बता दें कि Taj Mahal palace hotel gateway of India से भी पहले बना था। आपको बता दें कि taj hotel भारत का एकमात्र ऐसा होटल था जिसमें दिन भर एक रेस्टोरेंट चला करता था। 1972 में पहली बार 24 घंटे खुली रहने वाली कॉफी शॉप भी यहीं पर थी। यह भारत का पहला ऐसा इंटरनेशनल होटल बना जिसमें डिस्कोथेक था। इसमें इंटरनेशनल डिस्कोथेक लगाया गया था, जर्मन एलिवेटर्स लगाए गए थे, तुर्किश बाथ टब और अमेरिकन कंपनी के पंखे लगाए गए थे। taj hotel देश का पहला ऐसा होटल था जिसमें अंग्रेजी बटलर्स हायर किए गए थे। शुरुआती 4 दशकों तक होटल का किचन फ्रेंच शेफ ही चलाते थे। आपको बता दें कि होटल की शुरुआत में सिंगल रूम का किराया 10 रुपये, पंखे व अटैच्ड बाथरूम वाले कमरों का किराया 13 रुपये हुआ करता था। आर्किटेक्ट सीताराम खांडेराव वैद्य और डीएन मिर्जा ने होटल का डिजाइन बनाया। सीताराम की मृत्यु के बाद अंग्रेजी आर्किटेक्ट डब्ल्यू ए चैम्बर्स ने इसे पूरा कराया। तो ऐसे में इस होटल के पीछे एक बहुत बड़ा इतिहास है जिसे हर लोग जानना चाहते थे। हम आशा करते हैं कि हम आपको वो बताने में सफल हो पाए होंगे। अगर ये जानकारी आपको रोचक लगी हो तो इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करें। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।